ICC one day world cup की स्टार्टिंग 5 अक्टूबर से होगा। वहीं आपको बता दें, इस प्रतिष्ठित टूर्नामेंट का जो फाइनल मुकाबला खेला जाएगा वो 19 नवंबर खेला जाएगा। ऐसे में भारत के पास एक बार फिर से 2011 के बाद World Cup को जीतने का सुनहरा मौका है अपने पास है। बहरहाल भारत आने वाली सभी टीमों को VISA मिल गया है, तो वहीं पाकिस्तान को अभी तक VISA नहीं मिला है। अगर बात की जाए India, Australia, New Zealand, England समेत कई टीमें इसमें फेवरेट टीम मानी जा रही हैं, लेकिन बहरहाल अभी पाकिस्तान को VISA नहीं मिला, जबकि इस टूर्नामेंट में कुल 10 टीमें भाग ले रही हैं। 9 टीमों को VISA मिल गया है और उसमें एक इकलौती टीम ऐसी पाकिस्तान है जिसको अभी तक VISA नहीं मिला है। ऐसे में बाबर आजम जो पाकिस्तान के कप्तान हैं, उनके समेत जितने भी खिलाड़ी हैं वो काफ़ी निराश दिख रहे हैं। आपको बता दें, चाहे हम शाहीन शाह अफरीदी की बात कर लें या फ़खर जमा की बात कर लें या बाबर आजम की बात कर लें या मोहम्मद रिजवान की बात कर लें, सब ने मीडिया से मुताबिक होकर कहा कि हम इंडिया जाने के लिए इच्छुक हैं और भारत में खेलने के लिए इच्छुक हैं। आपको बता दें कि जितनी भी पाकिस्तान की प्लेइंग इलेवन टीम है वो कभी भारत नहीं आई है, क्योंकि भारत और पाकिस्तान के बीच में जो द्विपक्षीय सीरीज हुई है, यानी कि जो दोनों के बीच में जो सीरीज हुई है वो काफ़ी लंबे अरसे बाद हुई है। इस World Cup में देखने को मिलेगी आपको। इसके पहले 2012 में जब टीम इंडिया आई थी, या आप बात कर सकते हैं जिस तरीके 2016 में World Cup हुआ तब टीम इंडिया के खिलाफ खेलने के लिए पाकिस्तान भारत आई हुई थी। बात करें अगर जिस तरीके से जो पुराने खिलाड़ी थे, चाहे साइन अफरी चाहे अफरीदी हों या फिर हम बात करें शोएब मलिक की या इंजमामुल हक की बात करें, तब से लेकर अब तक पाकिस्तान टीम में बहुत कुछ बदलाव हुआ है। यानी कि आप साफ तौर से ये कह सकते हैं कि 5 अक्टूबर से वनडे World Cup का स्टार्ट होने वाला है और 6 अक्टूबर को पाकिस्तान का मैच है, 10 अक्टूबर उनका मैच है। लेकिन जो सबसे बड़ा मुकाबला माना जा रहा है वो 14 अक्टूबर को भारत से उनका मैच है और वो खास करके अहमदाबाद में है। गुरु, जहाँ पर शुभमन गिल का बल्ला ऐसा बोलता है कि विपक्षी टीम में अपने आप को परास्त मान लेती पहले ही। आप सोच सकते हैं कि भारत पाकिस्तान यानी कि पूरे विश्व की निगाहें उस मैच पर जाकर टिकी हैं, क्योंकि खास तौर पे इसलिए भी माना जाता है कि शुभमन गिल ने अहमदाबाद में काफ़ी रन बनाए हैं। वहीं अगर बात की जाए जिस तरीके से शुभमन गिल का 2023 में जो फॉर्म है वो निरंतर बढ़ता जा रहा है। आप एशिया कप की बात कर लें जिस तरीके से उनका फॉर्म रहा, और आपको हम ये भी बता दें कि 2023 में सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले शुभमन गिल विश्व के नंबर एक बल्लेबाज हैं। ऐसे में जो भारत सरकार है उसकी तरफ से ये मानना है कि पाकिस्तान को जल्दी ही VISA मिल जाएगा और जो उनका अपना उनतीस तारीख को इनका वो जो अपना ट्रायल मैच खेलना है उसके लिए वो सीधे दुबई से उड़ान भरेंगे और वो आके हैदराबाद उतरेंगे, वहाँ पर उनको अपना मैच खेलना है, प्रैक्टिस मैच। इसके बाद जो चीज़ें निकल कर इसमें खास कर आई हैं कि अबरार अहमद हो गए, या आप बात कर लें जिस तरीके से अभी हसन अली की ज्वाइनिंग हुई है, तो जो टीमें इनकी पहले थी उसमें कुछ बदलाव के चलते VISA प्रोसेस में कुछ देरी हुई है। लेकिन जब भारत और पाकिस्तान के बीच 14 अक्टूबर को मैच अहमदाबाद में खेला जाएगा, उसके लिए पूरे भारतवर्ष को, यानी जो भारत और पाकिस्तान के बीच जब मैच होता है जो दिलचस्प होगा, वो सब आप लोग ज़रूर देखिएगा।